नमस्कार दोस्तों आज मैं एक बात करने वाला हूँ एक बड़े ही खास मुद्दे पर वेभाईक पहले एक वक्त हुआ करता था जब वेभाईक के संबन जो रहेते थे वो जीवन भर तक चला करते थे ना पहले तलाक शब्द सुनने को मिलता था यह चीज़े बिल्कुल नहीं होती थी लेकिन जो आज का वक्त आ चुका है तो आज के वक्त में ऐसा होने लगा है कि जो यह से यह नए नए चलन चलने लगे हैं हम सनातनी जो है वह एक तरीके तरे पड़े लीके होने के कहके हैं अपना आपको ग्लेमर की तरफ ले जा रहे है यह प्री वेडिंग शूट ठीक है यह शादियों में कश्रा उडाना यह चलन जो है वह चलने लगा है यह गलत चीज़े हैं क्योंकि पहले जैसे शादियां जो होती थी तो उसमें जैसे दुला दुलन एक दूसरे को देखते भी नहीं थे कि हमारे इसमें सनातन धर्म में रस्में हुआ करती थी जिसमें एक दूसरे को देखा भी नहीं करते थे एक साथ नाच रहे हैं, गा रहे हैं, खा रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, उठा रहे हैं यह हम मतलब आपको पड़े लिखे तो पोलते हैं, लेकिन हम अनपड़ से कई ज़्यादा गए भीते हैं Western Culture वह हमने अपना लिया है और उसी जगह पर आज देखे तो सारा वीश्वय सनातन संस्कृति को उपना रहा है हम सबसे ज़्यादा है कि यही चीजे रहती है हम अपने भगवानों के द्वारा जो रसमे बनाई गई है उन से हटके अपने आपको अपनी जो सोच उसको आगे ले जाने काम करने जो कि बेहत गलत चीजे हैं हमें इस ओर ध्यान देना होगा यह प्री वेडिंग चूट प्री वेडिंग आज क्या क्या चलने लागा है यह गलत चीजे हैं तो समझना पड़ेगा तभी हमें अपने धर्म को हमारी संस्कति को बचाय रहने के साथ-साथ उन्हें अपने आप कर दो